हेलो भारत के वीरों, कैसे हैं आप लोग। तो जैसे कि लास्ट क्लास में आप लोगों को प्रॉमिस किया था कि कंप्लीट एनसीईआरटी सॉल्यूशन लेकर आऊंगा और उसके बाद नीट और जेई का theoretical part and previous year questions भी लेकर आएंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का सेशन 2, जिसमें हम लोग 12th physics का चैप्टर नंबर 2 का हम लोग कंप्लीट सॉल्यूशन लेकर आए हैं। तो देखिएगा, सबसे पहले जो है चैप्टर नंबर 2 जो है हमारा इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस, जिसमें टोटल नंबर ऑफ 11 क्वेश्चन होने वाला है। तो वन बाय वन करके हम लोग कंप्लीट डिटेल सॉल्यूशन करेंगे और देखिएगा ध्यान से कि क्वेश्चन को एक्चुअल में अटेम्प्ट करने का तरीका क्या होना चाहिए। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आपके बिना टाइम खराब किए हुए। क्वेश्चन नंबर चलते हैं 1 की तरफ। तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर 2.1 क्या कर रहा है प्यारे बच्चों। Two charges 5 into 10 to the minus 8 coulomb and minus 3 into 10 to the minus 8 coulomb are located 60 centimeter apart. At what point on the line joining the two charges is the electric potential is zero? Take the potential at infinity to be zero. अब देखिएगा, मैं बार बार आप लोगों को थ्योरेटिकल पार्ट में बताते रहा हूं कि अगर आपको पोटेंशियल डिफाइन करना तो किसी ना किसी रेफरेंस पॉइंट पर आपको जीरो मानना पड़ेगा। तो आपको यहाँ पर ऑलरेडी मेंशन कर दिया प्यारे बच्चों कि इन्फिनिटी पे आपने पोटेंशियल कितना मानना प्यारे बच्चों, जीरो। अब देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पे दो चार्ज ले लिया है। मान लीजिए एक जो Q1 है that will be 5 into 10 raised to the power minus 8 coulomb and second जो आपका गिवन है that will be minus 3 into 10 raised to the power minus 8 coulomb, right. अभी यहाँ पे देखो आपसे क्या कह रहा है कि find out the point where the potential will be zero. अब पोटेंशियल जीरो करने का मतलब क्या है पर बच्चों, पोटेंशियल हो सकता है, अब यहाँ पे देखिए two equal and opposite charges है, two equal and opposite charges है, और क्योंकि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एक स्केलर क्वांटिटी है तो सिंपली आप ऐड करेंगे तो इसकी वैल्यू आपका जो भी आना होगा डायरेक्टली जीरो आ जाएगा according to the positive negative sign of the charge, because इसमें कोई भी साइन कन्वेंशन करने की जरूरत नहीं है। That means इसमें कोई डायरेक्शन हम लोग कंसिडर नहीं करने वाले हैं। तो let us assume this is the point P। अब यहां से मान लीजिए ये डिस्टेंस कितना है प्यारे बच्चों, x, तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा 16 minus x, because total distance कितना गिवन है आपका यहां से लेकर यहां तक 16 सेंटीमीटर। अब देखो प्यारे बच्चों सिंपल है, अब इस पॉइंट P पे आपने क्या करना है ना, पोटेंशियल लिख देना, और पोटेंशियल किस तरीके से लिखते हैं आपको आता होगा। तो potential at point P is equals to कितना हो जाएगा, potential due to 5 into 10 minus 8 coulomb plus potential due to minus 3 into 10 minus 8 coulomb, right. अब यहाँ पर देखें potential due to this charge कितना होगा प्यारे बच्चों, इसकी वजह से आप तो सिंपल जानते होंगे कि potential due to any point charge Q at a distance r, ये कितना होता है, simple potential is equals to K Q divided by R। ये फॉर्मूला याद रखिए कि किसी भी पॉइंट r distance पे पोटेंशियल जो होता है वो क्या होता है, के क्यू बाई are किसी एक सिंगल पॉइंट चार्ज की वजह से। तो यहाँ पर देखेंगे इसकी वजह से कितना हो जाएगा, K into 5 into 10 raised to the power minus 8 divided by R। R का मतलब कितना होने वाला है, x। यहाँ पर देखेंगे ये पॉइंट जो है ना P का डिस्टेंस इससे कितना होने वाला है, x plus, अब यहाँ पे देखिए सेकंड चार्ज कितना, minus 3 into 10 minus 8, तो कितना हो जाएगा K into minus 3 into 10 raised to the power minus Divided by, अब ये डिस्टेंस कितना है यार, तो ये डिस्टेंस है 16 माइनस x, तो हमने सब्स्टिट्यूट कर दिया 16 माइनस x। अब देखो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है आपको, electric potential to be zero। तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जीरो करने के लिए हम लोग क्या करने वाले हैं, पोटेंशियल उस पॉइंट पे जीरो करने वाले हैं कंसीडर। That implies कितना हो जाएगा, 0 is equals to k into 5 into 10 raised to the power minus 8 divided by x plus, यहाँ पे आ जाएगा plus minus minus 3k into 10 raised to the power minus 8 divided by 16 minus x। अब इसको क्या कीजिए, राइट साइड ले आइए और सॉरी इसको लेफ्ट साइड ले आइए, तो कितना आ जाएगा 3k into 10 raised to the power minus 8 divide by 16 minus x is equals to 5k into 10 raised to the power minus 8 divided by x। अब यहाँ पे ध्यान से देखेंगे 10 raised to the power minus 8 10 raised to the power minus 8 will get cancel out, k and k will get cancel out। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए प्यारे बच्चों, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बन जाएगा हमारे पास, x into 3 is 3x is equals to 16 into 5 is 80 and x into 5 is 5x। तो ये कितना होने वाला है देखिएगा, इधर माइनस 5x को ले आइए लेफ्ट साइड, तो कितना आने वाला है 8x is equals to 80। तो यहाँ पे x की वैल्यू कितना आने वाला है 10 सेंटीमीटर, x की वैल्यू कितना आने वाला है 10 सेंटीमीटर। और x हमने डिस्टेंस कहां से कंसीडर किया था बच्चों, तो देखेंगे x जो डिस्टेंस हमने कंसीडर किया है that will be we have considered from the 5 coulomb charge. तो इसको लिखने का तरीका क्या होगा, फाइनल आंसर हम लोग कुछ इस तरीके से अरेंज करके लिखेंगे कि the electric potential is zero, the electric potential is zero at a distance of 10 centimeter, 10 centimeter from किधर से प्यारे बच्चों, from 5 into 10 raised to the power minus 8 coulomb। मतलब यहां से इतनी दूरी पे जो पोटेंशियल है वो कितना होने वाला है प्यारे बच्चों, जीरो। अब इस बात का ध्यान रखिएगा कि ये आंसर आपको कंप्लीट इस तरीके से लिखना पड़ेगा। अब एक और बात ध्यान दीजिए यहाँ पे, एक और बात ये है कि आपको ये नहीं बताया है कि पोटेंशियल कहां पे जीरो करना है, इन बिटवीन the charge या आउटसाइड the charge. तो हम लोग को चेक करना खुद पड़ेगा क्या आउटसाइड the charge भी हो सकता है क्या। तो इसमें एक प्रॉपर्टी आप लोगों को बताया था कि अगर मान लीजिए ऐसा कुछ two equal and opposite charges आता है, या फिर यहां पे जो चार्ज है अगर दोनों सेम नेचर का आता है, तो दोनों कंडीशन में वीडियो लेक्चर में बताया हुआ हूं। तो यहाँ पे देखिए टू जो चार्जेस यहाँ पे डिफरेंट है एंड मैग्नीट्यूड वाइज भी दोनों का डिफरेंट है। That means यहाँ पे जो पोटेंशियल जीरो होगा that will be in the region of smaller charge, और स्मॉलर चार्ज क्या -3 into 10 to -8। अब देखिए पोटेंशियल इस लाइन ज्वाइनिंग में क्या हो सकता है, पोटेंशियल इस लाइन ज्वाइनिंग में हो सकता है ये कि एक तो पोटेंशियल यहाँ पे जीरो होने की पॉसिबिलिटी है, आप यहाँ पे करके देखेंगे तो यहाँ पे पोटेंशियल जीरो आने वाला नहीं, आपको करके भी मैं दिखाऊंगा कि देखिएगा यहाँ पे पोटेंशियल जीरो नहीं आएगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं इसको। देखिए तो हमारे पास जो चार्ज था वो कितना था, that will be 5 into 10 raised to the power minus 8 and another one was minus 3 into 10 raised to the power minus 8। Okay, अब यहाँ पे हमारे पास जो सेपरेशन था that will be 16 centimetre. अब क्या करते हैं हम लोग ना, एक रीजन इधर ले लेते हैं आउटसाइड this, तो this is the point P now. अब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, let us assume this distance is x। हमने क्या कंसीडर किया बच्चों, x। तो यहां से जो डिस्टेंस होने वाला है ये वो कितना होने वाला है, 16 प्लस x, right. ये समझ आया होगा आपको कि यहाँ पे पॉइंट हमने क्या लिया, आउटसाइड ले लिया। अब यहाँ से डिस्टेंस हमने अज्यूम कर लिया कितना है, x, right. अब देखिए यहाँ पे तो पोटेंशियल एट पॉइंट P क्या लिखेंगे आप, this is equivalent to K Q, again देखेंगे यहाँ पे मैं लिखने वाला हूं तो 5 into 10 raised to the power minus 8 divided by इसका डिस्टेंस कितना होने वाला है 16 प्लस x, तो this will be 16 plus x plus k into minus 3 into 10 raised to the power minus 8 divided by ये डिस्टेंस कितना होने वाला है x, and this is equivalent to again 0। अब इसको अगेन राइट साइड ले जाइए तो देखिएगा आंसर क्या आने वाला है, 5k into 10 raised to the power minus 8 divided by 16 plus x is equals to minus 3, और इधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा 3k into 10 raised to the power minus 8 divided by x। अब देखिए x जो है, सॉरी x नहीं कटेगा यहाँ पे, देखिए 10 raised to the power minus 8 k 10 raised to the power minus 8 k will get cancel out। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए तो this is 5x is equals to 16 into 3 48, 48 plus 3x, right. अब यहाँ पे इसको लेफ्ट साइड लाइए तो 5x minus 3x that will be 2x is equals to 48, that implies x is equals to कितना आने वाला है आपका 24 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर डिस्टेंस देखो x is equals to कितना आ गया 24 सेंटीमीटर। एक्चुअल में हमें यह भी ध्यान रखना पड़ेगा कि x हमने कहां से कंसिडर किया है। तो यहाँ पे देखो जो हमारे पास x है that we have considered from, कहां से किया हम लोग कंसिडर, यहां से -3 से, तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा 24 प्लस 16 that implies 40 centimetre. इसका मतलब हम लोग सिंपली कह सकते हैं कि the electric potential will be zero from this charge at a distance of 40 centimetre. तो इसका दोनों आंसर पॉसिबिलिटी है कि एक तो हो सकता है 10 सेंटीमीटर पे, सेकंड कहां पे हो सकता है 40 सेंटीमीटर पे। It depends the region. Region अगर इसके बीच में आया प्यारे बच्चों तो ऑब्वियसली 16 था तो इससे ज्यादा तो आ नहीं सकता, तो 10 पे आ गया। अब यहाँ पे बाहर का रीजन लिए तो कितना पे आ गया 40 सेंटीमीटर पे। अब आपको जैसा कि मैंने बताया था इसके लेफ्ट साइड वाले रीजन में है ना, इसके बड़े वाले चार्ज के लेफ्ट साइड वाले रीजन में अगर कंसीडर करेंगे तो let us जो मैं यहाँ पे पॉइंट P consider कर लेते हैं, ये डिस्टेंस x है ना हो, तो अब ये डिस्टेंस कितना होने वाला प्यारे बच्चों, देखिएगा मैं ये वाला पार्ट इरेज कर रहा हूं। तो यहां से देखेंगे आप ध्यान से कि ये वाला डिस्टेंस कितना होने वाला 3 कूलम चार्ज से 16 प्लस x, right. अब ये 16 प्लस x जैसे कंसिडर करेंगे तो इसका देखिएगा पोटेंशियल क्या लिखेंगे आप लोग, तो पोटेंशियल लिखेंगे, potential at point P is equals to K into 5 into 10 raised to the power minus 8 divide by x plus K into minus 3 into 10 raised to the power minus 8 divided by 16 plus x is equals to again क्या करने वाले हम लोग 0। That implies कितना आ जाएगा 5k into 10 raised to the power minus 8 divided by x is equals to 3k into 10 raised to the power minus 8 divided by 16 plus x। अब यहाँ पे देखो आप अगेन सॉल्व कीजिए, this and this will get cancel out, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 80 plus 5x is equals to 3x। अब मैं क्या कहता हूँ ना, सजेस्ट करता हूँ जब भी न्यूमेरिकल वाला पार्ट आए ना तो पहले आप कंप्लीट सॉल्व कर लिया कीजिए, उसके बाद वैल्यू सब्स्टिट्यूट करा कीजिए, क्योंकि कई बार क्या होता है कि वैल्यूज में ना जो कांस्टेंट्स होते हैं वो कैंसिल आउट हो जाता है, तो आप स्टार्टिंग में डाल देंगे ना तो आपका लेंथी प्रोसेस हो जाएगा और आप इरिटेट हो जाएंगे। तो इसलिए क्या कीजिए लास्ट में जरूर सब्स्टिट्यूट किया कीजिए वैल्यू को। अब यहाँ पे देखिए ये सॉल्व करेंगे आप तो ये कितना आ जाएगा 80 is equals to minus 2x, that implies x is equals to minus 40 centimetre. अब सोचो खुद ही कि क्या ये जो -40 सेंटीमीटर हमने कंसीडर किया है 5x से, यहाँ पे देखिएगा 5 जो 5 into 10 minus 8 coulomb का चार्ज था, यहां से आप खुद बताओ कि क्या ये डिस्टेंस निगेटिव पॉसिबल है इस एक्सिस पे, तो ऑब्वियसली कहेंगे no sir. That implies negative sign क्या इंडिकेट कर रहा है कि जो आपने डायरेक्शन कंसीडर किया है वो इस डायरेक्शन में नहीं होगा, इससे दूर वाली डायरेक्शन में होगा। तो आपको जैसे मैंने पहले बताया था कि निगेटिव वैल्यू आ जाएगा, तो इस बात का ध्यान रखिएगा आगे से कि जब भी दो चार्जेज आएगा अपोजिट नेचर का तो उसमें इलेक्ट्रिक पोटेंशियल या इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होने के चांसेस होता है, जो उसका स्मॉलर पार्ट वाला रीजन होता है, राइट। तो I hope so ये चीजें क्लियर होगा आपको। बहुत सिंपल तरीका से ये क्वेश्चन था, तो इसका दो पॉसिबिलिटी आंसर है कि लाइन ज्वाइनिंग पे पोटेंशियल दो पॉइंट पे जीरो हो सकता है, एक 10 सेंटीमीटर पे एंड सेकंड 40 सेंटीमीटर पे from the charge 5 into 10 minus 8 coulomb. तो ये मेंशन करना लास्ट में बहुत जरूरी हो जाता है कि एक्चुअल में कहां से आपने डिस्टेंस कंसिडर किया था। तो I hope so बच्चों क्लियर होगा। चलिए हम लोग मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। क्वेश्चन 2 क्या कह रहा है, regular hexagon of side 10 centimetre has a charge 5 microcoulomb at each its vertices, calculate the potential at the center of the hexagon। अब देखिए क्वेश्चन बहुत आसान है, जब भी आएगा ना इस टाइप का क्वेश्चन तो डायग्राम जरूर बनाया कीजिए, और जब डायग्राम बनाएंगे ना तो बहुत सारा पार्ट वहीं पे आपका क्लियर हो जाएगा। देखिए ना क्या कह रहा है, तो यहां पे आपने क्या करना है, सिंपल हेक्सागन बना लेना है। देखिए तो हमने क्या किया, सिंपल हेक्सागन पहले बना लिया। अब इसका सेंटर वाला पॉइंट बोला है तो हम लोग क्या करते हैं, इसको एंड टू एंड मिला लेते हैं वर्टिसेस को। देखिएगा ये, तो जैसे ही आप मिलाएंगे तो आपको ये पता चलेगा प्यारे बच्चों यहाँ पे कि यहाँ पे जब आप मैच कर रहे हैं ना तो क्या हो रहा है, देखिए यहां पे ये हो रहा है 1 2 3 4 5 और ये 6, तो टोटल यहां पे क्या बन रहा है, 6 इक्विलेटरल ट्रायंगल। और 6 इक्विलेटरल ट्रायंगल का मतलब क्या है, ये अगर साइड 10 सेंटीमीटर, ये 10 सेंटीमीटर, ये 10 centimetre, as per the question जो कि गिवन है आपको 10 सेंटीमीटर, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल का हर एक साइड इक्वल होता है। That means ये भी 10, ये भी 10, ये भी 10 और ये भी 10, मतलब हर एक साइड कितना होने वाला है प्यारे बच्चों, 10 सेंटीमीटर। और जैसे ही 10 सेंटीमीटर हो गया तो आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे अगर चार्ज हमने रख दिया 5 माइक्रोकूलम का, तो ये जो चार्ज की वजह से आर डिस्टेंस पे जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होता है, अभी सिखाया था कि किसी भी पोटेंशियल जो होता है पॉइंट चार्ज की वजह से आर दूरी पे जो होता है प्यारे बच्चों कितना होता है, that will be K Q by R. अब के क्यू बाई are जैसे सब्स्टिट्यूट करेंगे ना तो देखेंगे potential at the centre of this hexagon is equals to K Q divided by R मैं कंसिडर करने वाला हूं। अब टोटल कितने चार्ज होने वाला है, यहां पे भी ले रहा है, यहां पे भी 5 माइक्रोकूलम ले रहे हैं, यहां पे भी 5 माइक्रोकूलम ले रहे हैं, यहां पे भी 5 माइक्रोकूलम ले रहे हैं जी, और यहां पे भी, and again last one is also 5 microcoulomb. मतलब हर एक वर्टिसेस पे जो चार्ज रखा था प्यारे बच्चों वो कितने पे रखे हैं, 5 माइक्रोकूलम का, राइट। तो यहां पे देखेंगे टोटल कितने होने वाला है, 1 2 3 4 5 6, तो टोटल हम लोग क्या कर देंगे, मल्टीप्लाइड बाई 6, तो this is the correct answer. अब इसकी वैल्यू हम लोग लास्ट में सब्स्टिट्यूट कर लेंगे और कैलकुलेट कर लेंगे, तो देखिएगा आ जाएगा के की वैल्यू 9 into 10⁹ और जो कूलम है इसका क्यू की वैल्यू कितना है 5, that means 5 into 10⁻⁶ divided by R की वैल्यू, आर की वैल्यू कितना है 10 centimetre, so it's 10 into 10⁻² और इंटू जो लास्ट वाला हमारा 6 है that will be 6। अब यहाँ पे इसको सॉल्व कर लीजिए तो कितना आ जाएगा देखिएगा, जब आप सॉल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगा this 6 into 5 is 30, 30 into 9 और इंटू आ जाएगा 10 raise to the power 9 minus, तो ये देखिए 9 और माइनस 6, तो ये आने वाला है 3 डिवाइडेड बाई ये कितना आ जाएगा 10 raise to the power -1, तो ये कितना आने वाला है देखिएगा 10 रेज टू the power ऊपर जाके हो जाएगा 4, that means 270 into 10 raise to the power 270 into 10 raise to the power 4 volt, right. अब यहाँ पे देखिए इसको ऐसा भी लिख सकते हैं आप 2.7 into 10 raise to the power 6 volt. तो ये बहुत ही सिंपल था यार, आप इस तरीके से कर सकते हैं इसका 2.6 into 2.7 into 10 to the power 6 volt. तो यहाँ पे सिंपल था, आपको सबसे पहले क्या करना था, एक पॉइंट चार्ज की वजह से आपको इलेक्ट्रिक पोटेंशियल पता होना चाहिए था और सिंपल आप सेंटर पर सभी चार्जेस की वजह से ऐड कर दिए, राइट। अब यहाँ पे वैल्यू जो है देख लीजिएगा अकॉर्डिंगली, जो भी आंसर करेक्ट होगा यहाँ छोड़ेंगे आपका तभी आंसर करेक्ट है, ये लास्ट वाला आप छोड़ेंगे तब भी आंसर करेक्ट है, तो इसका करेक्ट आंसर आ चुका है। तो I hope so आपको सिंपल ये क्वेश्चन समझ आएगा। चलिए मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है प्यारे बच्चों, Two charges 2 microcoulomb and -2 microcoulomb are placed at point A and B 6 centimeter apart.
Identify an equipotential surfaces of the system. What is the direction of electric field at every point on this surface. अब देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, इसकी वजह से, इन दोनों चार्जेस की वजह से आपको क्या बताना है, इक्विपोटेंशियल सरफेसेस। इक्विपोटेंशियल सरफेसेस का मतलब क्या है, उस मिड पॉइंट पे, मतलब कि ये चार्ज जो है ना, चार्ज की एक पॉइंट पे हमारा क्या होने वाला है, पोटेंशियल डिफरेंस जीरो होने वाला है। मतलब क्या होने वाला है, नेट पोटेंशियल जीरो होना चाहिए। देखिए अब यहाँ पे हम लोग क्या करने वाले हैं, आपको गिवन वैल्यू क्या है प्यारे बच्चों, 2 microcoulomb and another one was -2 microcoulomb. अब यहाँ पे ध्यान से देखेंगे ये एक तरीके का डायपोल का फॉर्मेशन कर रहा है प्यारे बच्चों। अब ये इसके बीच का डिस्टेंस जो है ना कितना गिवन है आपका, 6 सेंटीमीटर, 6 सेंटीमीटर गिवन है। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए कि let us assume हम लोग एक पॉइंट मान लेते हैं x, तो यहाँ से ये x हो गया, तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा 6 माइनस x, क्योंकि ये टोटल डिस्टेंस 6 था। तो यहाँ पे ये पॉइंट को हम लोग मान लेते हैं P, तो potential at point P is equals to कितना आने वाला है, K into 2 microcoulomb KQ divided by R, R का मतलब कितना होने वाला है x, plus K into -2 microcoulomb divided by distance होने वाला है 6 minus x, and this is equal to क्या आने वाला है, देखिएगा। अब ये जैसे वैल्यू सॉल्व करेंगे आप, तो ये वैल्यू सॉल्व करके इक्वल टू पोटेंशियल क्या करने वाले हम लोग, जीरो। अब पोटेंशियल जीरो करने वाले मतलब क्या हो गया, देखिएगा 2k upon x is equals to 2k divided by 6 minus x, that implies 2k and 2k will get cancelled out. तो यहां से आप लोग सिंपल देखेंगे तो क्या आने वाला है आपका, ये वैल्यू आ जाएगा 6 minus x is equals to x, that implies x is equals to कितना आने वाला है 3 सेंटीमीटर। अब x की वैल्यू हमने क्या निकाली है 3 सेंटीमीटर, ये उधर जाके 2x हो गया तो है ना, तो 3 सेंटीमीटर। इसका मतलब नेट पोटेंशियल जो जीरो होने वाला है, पोटेंशियल जीरो कहां पे होने वाला है, potential will be zero at a distance of 3 centimetre. कौन से वाले चार्ज से, 2 माइक्रोकूलम। तो यहां से भी डिस्टेंस कितना आ जाएगा 6 minus 3 equals to 3, that implies potential जो होने वाला है ऑब्वियसली मिड पॉइंट पे जीरो होने वाला है। इसका मतलब अब देखिए potential at mid point zero होने वाला है, इसका मतलब क्या हुआ बच्चों, यहाँ पे ये जो था +2 माइक्रोकूलम और ये जो था -2 माइक्रोकूलम। अब यहाँ पे जो पोटेंशियल हम लोग कंसिडर करने वाले हैं, तो कोई भी यहाँ पे जो लाइन चार्ज तरीके से बनाता है आपका, तो यहाँ पे हम लोग जो बनाते थे potential equipotential surfaces, that will be plane, that will be plane. जैसे लाइन चार्ज होता था उसके लिए सिलेंड्रिकल, पॉइंट चार्ज होता था उसके लिए स्फेरिकल। अब यहाँ पे एक तरीके के लाइंस में डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो यहाँ पे क्या होने वाला है देखिएगा, ये पॉइंट चार्ज एक लाइन पे सेपरेटेड है, that means इसका जो होने वाला प्लेन सरफेस, that means इस तरीके से, और ये कितना होने वाला है centre part is 3 centimetre from this point, और यहाँ पे पोटेंशियल जो होने वाला है जीरो होने वाला है। अब ये इस तरीके से इक्विपोटेंशियल सरफेस आप बना लेंगे, तो इसका मिड पॉइंट पे इस तरीके से इक्विपोटेंशियल सरफेस बन जाएगा, राइट। अब सेकंड पार्ट कह रहा है what is the direction of electric field at every point on the surface. अब क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड हर एक पॉइंट पे क्या होता है प्यारे बच्चों, परपेंडिकुलर होता है, तो इसको लिखना पड़ेगा आपको कि electric field will be perpendicular Electric field will be perpendicular on the equipotential surfaces along the direction of, अब नेगेटिव की वजह से क्या होगा अट्रैक्शन, नेगेटिव की वजह से क्या होगा अट्रैक्शन, और पॉजिटिव की वजह से क्या होगा रिपल्सन। तो आपको लिखना पड़ेगा the electric direction of electric field is along the direction of from positive +2 to negative -2। That means क्या होगा कि electric field is always perpendicular to और normal to the equipotential surface, right. तो I hope so ये आंसर क्लियर हुआ होगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन होगा +2 माइक्रोकूलम से लेकर -2 माइक्रोकूलम की तरफ, और इक्विपोटेंशियल सरफेस इस तरीके से जो होगा परपेंडिकुलर होगा, राइट। चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर 4 क्या रहा है, A spherical conductor of radius 12 cm has a charge of 1.6 into 10 to the minus 7 coulomb distributed uniformly on its surface. What is the electric field inside the sphere, just outside the sphere, at a point 18 cm from the center of the sphere? अब यहाँ पे देखो यार, इससे आसान क्वेश्चन क्या आपसे पूछा जा सकता है। अब यहाँ पे आपको क्या किया है, स्फेरिकल कंडक्टर है यार, राइट। अब यहाँ पे देखो आपने कंसिडर कर लिया इस तरीके से, और इसका रेडियस की वैल्यू कितना कंसिडर कर लिया आपने, radius is equals to 12 centimetre. अब यहाँ पे देखो ध्यान से कि यहाँ पे चार्ज जो बोला आपको आउटर सरफेस पे लेने के लिए, तो देखिए आउटर सरफेस पे जैसे डिस्ट्रीब्यूट किए, आउटर सरफेस पे जैसे ये चार्ज को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो this charge will be arrange in such a fashion that यहाँ पे जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होगा अंदर किसी भी पॉइंट पे on the sphere that will be cancel out each other. मतलब ये चार्ज इस तरीके से रीडिस्ट्रीब्यूट खुद को करता है सो that के अंदर में जो किसी भी पॉइंट को आप कंसिडर करेंगे तो उस पर क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड कैंसिल आउट कर देगा। तो let us जो हमने क्या किया, एक छोटा आर वाला रेडियस को हमने गॉसियन सरफेस कंसिडर कर लिया। अब क्योंकि हमने इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट करना और कोई भी कंडक्टर यहाँ पे हम लोग यूज कर रहे हैं, तो यहाँ पे ऑब्वियसली गॉस थ्योरम हम लोग यूज करने वाले हैं। आप देखेंगे गॉस थ्योरम के अकॉर्डिंग हम लोग जानते हैं बेसिक जो होता है इलेक्ट्रिक फ्लक्स का डेफिनेशन कितना होता है, phi is equals to E dot ds। अब E dot ds जैसे आप लोग करेंगे तो क्या होने वाला देखेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड क्योंकि हर एक जगह अंदर में जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है यहाँ पे आउटर सरफेस पे, तो इसके भी ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगा हर एक पॉइंट पे क्या होगा, यूनिफॉर्म होगा। That means electric field हमेशा यूनिफॉर्म यहाँ पे होगा। तो ये कितना होने वाला है ई, और ds की वैल्यू कितना होने वाला है प्यारे बच्चों, 4 pi r square. That means E into 4 pi r square. Let us assume this is the expression number 1। अब अकॉर्डिंग टू गॉस थ्योरम हम लोग जानते हैं कि अकॉर्डिंग टू गॉस थ्योरम क्या होता है प्यारे बच्चों, phi is equals to Q in by epsilon naught। अब अंदर में चार्ज देखो क्या है, जीरो, तो 0 by epsilon naught that implies कितना होने वाला है, 0। This is the expression number 2। From 1 and 2, from equation 1 and 2 आप देखेंगे ध्यान से कि 1 एंड 2 से कितना आने वाला है, E into 4 pi r square is equals to 0। That implies कितना आने वाला है, E is equals to 0। अब यहाँ पे आप समझ पाए होंगे कि इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो क्यों आ रहा है। इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो इसलिए आ रहा है प्यारे बच्चों क्योंकि अंदर में तो कोई चार्ज ही नहीं था ना, तो अंदर में चार्ज नहीं है तो इलेक्ट्रिक फील्ड ऑब्वियसली क्या आने वाला था, जीरो। तो I hope से ये चीजें क्लियर होगा। अब सेकंड पार्ट क्या कह रहा है देखिएगा, just outside the sphere. Just outside का मतलब क्या, आपको रेडियस ऑलमोस्ट 12 सेंटीमीटर कंसिडर करना है। तो देखिए आप क्या करेंगे, सेकंड पार्ट मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, बी पार्ट देखिएगा।
तो हम लोग बी पार्ट सॉल्व करने वाले हैं। तो बी पार्ट में क्या होने वाला है देखिएगा, ये जो 12 सेंटीमीटर का रेडियस था वही सेम और सेम क्या होने वाला है, गॉसियन सरफेस होने वाला है। That implies यहाँ पे जो चार्ज है वो टोटली कवर्ड हो जाएगा। अब चार्ज टोटली कवर्ड हो जाएगा तो आप लोग देखिएगा यहाँ से कि यहाँ पे चार्ज Q की वैल्यू Q हो जाएगा। That means electric field कितना आने वाला है, K Q divided by R square. अब यहाँ पे देखेंगे K की वैल्यू कितना हो जाएगा 9 into 10 to the power 9 और Q की वैल्यू जो गिवन था that will be 1.6 into 10 to minus 7 divided by R। R कितना गिवन है प्यारे बच्चों, 12 सेंटीमीटर। That means यहाँ पे देखिएगा मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे K Q divided by 12 centimetre, that means 12 into 10 to minus 2 का स्क्वायर, राइट। क्योंकि सेंटीमीटर को हमेशा मीटर में आपको कन्वर्ट करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। हमेशा जो सिस्टम में यूनिट लेंगे that will be SI unit system में लेंगे। तो ये कितना होने वाला है 12 into 10 raise to the power minus 2 का स्क्वायर is -4। अब यहाँ पे देखेंगे 1.6 into 9 that will be 14.4। अब ये 14.4 into 10 raise to the power कितना आने वाला है, ये आ गया 2 और नीचे से आ जाएगा +4 डिवाइडेड बाई कितना 12 into 12 is 144 और इसका जीरो आप हटा दीजिए, एक जीरो नीचे लगा लीजिए, 144 144 will get cancel out. तो कितना आने वाला है 10 रेज टू the power ये 6 और -1 is nothing but what it's 5, 10 raise to the power 5 newton per coulomb. तो आपको I hope so ये सिंपली क्लियर हो गया होगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो आने वाला है 10 raise to the power 5 newton per coulomb अगर हम just outside the sphere consider करते हैं, मतलब 12 सेंटीमीटर का रेडियस। तो इस क्वेश्चन में बहुत ज्यादा टफनेस नहीं था, मतलब कि क्या सिंपल क्वेश्चन है, बट इस बात का ध्यान रखिए कि आपको एसआई यूनिट से कन्वर्ट करना पड़ेगा। अगर सेंटीमीटर में गिवन है तो माइक्रो कूलम या कुछ भी कूलम में चार्ज गिवन है तो आपको कूलम में कंसिडर करना पड़ेगा। तो I hope so ये वाला पार्ट जो है आपको इजी लगा होगा। तो इसका करेक्ट आंसर बी पार्ट का क्या है, 10 raise to power 5 newton per coulomb. अब हम लोग चलते हैं सी पार्ट की तरफ। सी पार्ट क्या कह रहा था प्यारे बच्चों, देखिएगा आपसे कह रहा है कि at a point of 18 centimetre from the centre of the sphere. अब देखो सेंटर ऑफ the sphere से हम लोग कंसीडर करने वाले हैं, तो देखिएगा अगर मान लीजिए 18 सेंटीमीटर का मतलब क्या है, यहां से ये 12 सेंटीमीटर का जो रेडियस था ना, यहां से आपको यहां पे कंसीडर करना है, मतलब क्या है ये डिस्टेंस are की वैल्यू अब कितना होने वाला है 18 सेंटीमीटर। अब असली यहाँ पे भी देखेंगे आप ध्यान से तो यहाँ पे भी टोटल चार्ज कवर्ड हो गया। तो अगेन इलेक्ट्रिक फील्ड कितना आने वाला है, इलेक्ट्रिक फील्ड आने वाला है K Q divided by R square. तो K Q divided by R square में कितना आ जाएगा 9 into 10 raise to the power 9, Q की वैल्यू अगेन सेम रहने वाला है 1.6 into 10 raise to the power minus 7 divided by R की वैल्यू। अब यहाँ पे देखिएगा क्या हम लोग कंसिडर करेंगे, तो जब भी हम गॉसियन सरफेस लेते हैं ना तो आर की वैल्यू वो वाला कंसिडर करते हैं जो हमारे पास गॉसियन सरफेस का रेडियस होता है, ना कि कंडक्टर का रेडियस। तो इस बात का ध्यान जरूर रखिएगा। अब यहाँ पे 18 सेंटीमीटर हम लोग कंसिडर करने वाले हैं, that implies 18 into 18 into 10 raise to the power minus 4। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि कहाँ पे हम लोग सरफेस ले रहे हैं, इनसाइड आउटसाइड, उसके अकॉर्डिंग आप रेडियस की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कीजिएगा। अब यहाँ पे सॉल्व कीजिए अगेन, तो कितना आ जाएगा ये 14.4 divided by 18 into 18 into 10 raise to the power कितना आने वाला है प्यारे बच्चों, देखेंगे 9 प्लस 4, ये नीचे से जाकर प्लस 4 हो गया, -7, राइट। अब यहाँ पे देखेंगे तो कितना आ जाएगा 14.4 divided by 18 into 18 into 10 raise to the power 6, right. अब यहाँ पे देखो यार, तो हम लोग क्या करने वाले हैं, देखो अब यहाँ पे हो जाएगा 14.4 divided by 18 into 18 is nothing but what, it's 324, और यहाँ पे 10 रेज टू the power 6 है, तो ये काम करते हैं हम लोग इसको 100 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं और इसको बना लेते हैं 10 रेज टू the power 4। अब ये आ जाएगा हमारे पास 1440 divided by 324 into 10 raise to the power 4। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए तो अप्रोक्सीमेटली आ जाएगा 14 इंटू 3, तो ये आ जाएगा 4 इंटू 3, that implies लगभग लगभग आ जाएगा 4.4, 4.4। ये आंसर करेक्ट आने वाला आपका कितना, 4.4 into 10 raise to the power 4 newton per coulomb. तो ये करेक्ट आंसर आपका आने वाला है कि electric field at a distance of 18 centimetre from the centre of the sphere is nothing but what, 4.4 into 10 raise to 4 newton per coulomb. तो I hope so ये वाला पार्ट आपको क्लियर हुआ होगा कि ये सिंपल था कि डिस्टेंस जो गॉसियन सरफेस से लेगा सेंटर से, वो ध्यान रखेगा कि अगर टोटल चार्ज इंक्लोज्ड हो रहा है ना तो रेडियस जो होगा सेंटर से ही कंसीडर करेंगे, ऐसा नहीं कि सरफेस से कंसीडर कर लिए। ऐसा कई बच्चे ऐसे भी सोच सकते हैं, सर या चार्ज तो यहाँ पे रखा है ना, चार्ज यहाँ पे रखा है सर, तो ये वाला डिस्टेंस लो ना सर कि 18 माइनस 12 करके 6, तो ये वाला नहीं कंसीडर करते हैं प्यारे बच्चों, हमेशा सेंटर ऑफ the sphere से काउंट करते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं पोटेंशियल आप देखेंगे तो सेंटर पे क्या होता है, कांस्टेंट होता है ना। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि ये डिस्टेंस जो आएगा सेंटर से ही हम लोग कंसीडर करने वाले हैं, राइट। तो I hope so ये वाला पार्ट क्लियर होगा। चलिए हम लोग मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 5, a parallel plate capacitor with air between the plates has a capacitance of 8 picofarad. आपको गिवन है कि 1 picofarad is equal to 10 raised to minus 12 farad. What will be the capacitance if the distance between the plates is reduced by half and the space between them is filled with a substance of dielectric constant 6? अब देखिए जब भी ऐसा क्वेश्चन आप सॉल्व करने जाइए ना, तो मैं एक बात सजेस्ट करूंगा आपको कि आप क्या कीजिए, गिवन जो होता है ना वो वाला पार्ट जरूर लिखा कीजिए। उससे क्या होगा ना, आपका एक गुड इंप्रेशन पड़ता है, जिससे एग्जामिनर जो होता है ना इंप्रेस होता है कि लाइक हाँ यार इसके बच्चे का लिखने का सीक्वेंस ना बहुत अच्छा है। जैसे कि आपको फर्स्ट क्वेश्चन में मैंने बताया था कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एक्चुअल में जीरो कहाँ पे हो रहा था, तो जैसे मैंने लिख के दिखाया कि electric potential will be zero at a distance of 10 centimetre from 5 into 10⁻⁻8 coulomb charge. तो ये वाला पार्ट जब लिखते हैं ना तो एक गुड सीक्वेंस आपका माइंड में बन जाता है एग्जामिनर का कि हाँ ये बच्चा जो है एक सीक्वेंस में पेपर लिख रहा है, तो आपको 100 आउट ऑफ 100 आने के चांसेस इंक्रीज हो जाता है। जैसे हमारे बच्चे ने इस बार लाया भी है फिजिक्स में और केमिस्ट्री में 99 रह गया एक मार्क्स से राजेश सिंह, राइट। तो चलिए हम लोग देखेंगे इस क्वेश्चन को मैं क्या बोल रहा हूँ कि जो गिवन वाला पार्ट है ना वो जरूर लिखा कीजिए। तो गिवन आपका क्या है, सबसे पहले कैपेसिटेंस जो देखेंगे that will be 8 picofarad, right. तो यहाँ पे कितना होने वाला है 8 पिकोफैराड। डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के की वैल्यू कितना गिवन है आपका 6 गिवन है। अब कैपेसिटेंस का जो फार्मूला होता है वो कितना होता है प्यारे बच्चों, A epsilon naught divided by D, Epsilon naught by divided by d। अब अपन क्या कंसिडर करेंगे, देखो C dash, अब न्यू कैपेसिटेंस मेरे को चाहिए तो न्यू कैपेसिटेंस कितना होने वाला है, अब देखो एरिया तो ये होने वाला है और यहाँ पे डायलेक्ट्रिक मीडियम है, मीडियम पे डिपेंड कौन करता है, यहाँ पे एप्सिलॉन not, because ये परमिटिविटी है। परमिटिविटी मतलब क्या है, परमिटिविटी जो है मटेरियल की प्रॉपर्टीज यहाँ पे है ना, तो ये मटेरियल जो है डिपेंडेंट प्रॉपर्टीज है, that means epsilon naught. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा के इंटू एप्सिलॉन not. तो जब भी डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट आएगा ना तो वहां वहां आप मल्टीप्लाई कीजिए जहां जहां पे एप्सिलॉन not रखा होगा, राइट। अब यहाँ पे देखो डिस्टेंस भी चेंज किया तो डी डैश एज्यूम कर लेते हैं। अब यहाँ पे देखो ए डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट की वैल्यू गिवन है आपका k is equal to 6 and this is nothing but what, this is epsilon naught divided by distance is half, that means ये कितना होने वाला है d by 2। अब ये 2 को ऊपर ले जाइए तो कितना आने वाला है 6 into 2 is 12 epsilon naught divided by d। अब ध्यान से देखो epsilon naught by divided by d को हमने क्या बोला था बच्चों, c। तो ये वैल्यू यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर लीजिए c की वैल्यू, तो कितना आ जाएगा देखिएगा 12c। तो c dash की जो वैल्यू आ चुका है that will be 12c और c की वैल्यू हमारे पास कितना गिवन था देखेंगे आप यहाँ से, that will be 8 picofarad, right. तो यहाँ पे c dash की जो वैल्यू हमारे पास आ चुका है c dash is equals to 12 into 8 that implies 96 picofarad। आपको 1 into 10 to minus 12 मतलब 96 into 10 to minus 12 farad लिखे या फिर 96 पिकोफैराड लिखे, आपके पास दोनों आंसर करेक्ट है। तो इस क्वेश्चन को जो करेक्ट आंसर आ चुका है that will be 96 picofarad. इस बात का ध्यान रखिए कि जब भी डायलेक्ट्रिक मटेरियल हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं तो ये कैपेसिटेंस वैल्यू क्या होता है, इंक्रीज कर देता है। मतलब डायलेक्ट्रिक मटेरियल जो होता है बेसिकली वो क्या करता है, सेपरेशन जनरेट करता है, एक तरीके का इंसुलेटिंग मटेरियल है, ये इंसुलेटर है between the two plates of capacitor, right. तो ये वैल्यू आपको हमेशा ये ध्यान रखना पड़ेगा कि एप्सिलॉन not जहां आएगा वहीं पे हम लोग क्या करेंगे, डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करेंगे, राइट। चलिए हम लोग मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 6 क्या कह रहा है प्यारे बच्चों, 3 capacitors each of capacitance 9 picofarad are connected in series. ध्यान दीजिएगा किसमें कह रहा है आपको, connected in series. What is the total capacitance of the combination. देखिए अब यहां पे क्या कह रहा है आपको, कैपेसिटेंस जो है सीरीज में कनेक्टेड है और सबकी वैल्यू कितना गिवन है आपको 9 पिकोफैराड। तो अगर मान लीजिए capacitor C1, C2, C3, C4 and so on, इस तरीके से आपको सारा सीरीज में कनेक्टेड है, तो ऐसा समझो ना कैपेसिटेंस सी का मतलब चोर है ये, और चोर का मतलब क्या है, ये उल्टा काम करेगा हमेशा। उल्टा का मतलब क्या है, जो रेजिस्टेंस आपका सीरीज होता था ना वो यहाँ पे पैरेलल और पैरेलल का सीरीज, मतलब क्या होता था, रेजिस्टेंस जो होता था सीरीज और पैरेलल, ध्यान दीजिएगा अगर रेजिस्टेंसेस मान लीजिए पैरेलल कॉम्बिनेशन में होता था तो पैरेलल में क्या लिखते थे, 1 by R equivalent is equals to 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by R3 and so on. मतलब ये क्या है, ये चोर है तो उल्टा फॉलो करने वाला है, मतलब सीरीज इसका पैरेलल हो जाएगा, मतलब क्या हो जाएगा 1 by C equivalent is equals to 1 by C1 plus 1 by C2 plus 1 by C3 and so on. ये याद रखने के लिए मैं बोल रहा हूं। एक्चुअल में जो होता है कैपेसिटेंस देखेंगे कि सीरीज कॉम्बिनेशन हम लोग कर रहे हैं तो सीरीज में जो चार्ज फ्लो रहेगा वो तो सेम ना, मतलब हर एक कैपेसिटर के अक्रॉस जो चार्ज होगा सीरीज कॉम्बिनेशन है that will remain same. अब यहाँ पे क्या है देखो कि एक्चुअल में क्या हो रहा है, Q जो होता है directly proportional to V, that implies क्या होने वाला है, Q equals to C into V, right. अब यहां से देखेंगे कि अगर पोटेंशियल का ध्यान दीजिएगा कि पोटेंशियल की वैल्यू हम लोग निकालें और पोटेंशियल की वैल्यू निकाल कर हम लोग लिखेंगे तो क्या आने वाला है Q by C। तो Q by C यहाँ पे जब लिखेंगे प्यारे बच्चों, Q by C that implies यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे पोटेंशियल क्या आने वाला है, सीरीज में पोटेंशियल जो होता है सभी के अक्रॉस अगर कैपेसिटेंस वैल्यू डिफरेंट है तो ये डिफरेंट डिफरेंट होता है, तो C1, V1, V2, V3 and V4 and so on. तो V1 की वैल्यू कितना लिखेंगे आप Q by C1, क्योंकि चार्ज सेम है, यहाँ पे क्या आ जाएगा Q by C2। तो आप देख पा रहे होंगे जो पोटेंशियल है और इसका क्या आ रहा है, रेसिप्रोकल आ रहा है, इसलिए आप लोग क्या करते हैं 1 बाई करके ऐड करते हैं। तो इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा। और इसका जो पैरेलल होता है देखिएगा कैपेसिटर का जो पैरेलल होता है, that means अगर कैपेसिटेंस ऐसे कनेक्टेड होता है पैरेलल में, राइट, तो पैरेलल में कनेक्टेड होता तब हम लोग क्या करते हैं सिंपल C1, C2, C3। तो अगेन ये चोर है, मतलब कि क्या है जो पैरेलल और ये सीरीज, तो उसका मतलब जो रेजिस्टेंसेस का सीरीज होता था उसकी इक्विवेलेंट हो जाएगा। मतलब क्या करेंगे C equivalent is equals to simple है C1 plus C2 plus C3 and so on, right. इस बात का ध्यान जरूर रखिए कि जब कैपेसिटर पैरेलल में कनेक्टेड है तो हर एक कैपेसिटर के अक्रॉस जो पोटेंशियल अप्लाइड होगा that will remain same. तो पैरेलल में क्या सेम रहता है, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के अकॉर्डिंग जो होता है पैरेलल कॉम्बिनेशन में पोटेंशियल सेम रहता है। और अगर हम बात करते हैं सीरीज कॉम्बिनेशन की तो चार्ज सेम रहता है और पोटेंशियल डिफरेंट होता है। यहाँ पे चार्ज डिफरेंट होगा for different value of capacitors and potential same होगा। तो पैरेलल सीरीज में I hope आपको क्लियर होगा कंफ्यूजन। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन का आप सोल्यूशन करते हैं। तो आइए हम लोग क्वेश्चन का सोल्यूशन की तरफ देखते हैं और क्या क्वेश्चन क्या कह रहा है। देखिए तो आपको क्या बोला है, 9 पिकोफैराड का कनेक्ट कर दिया सीरीज में 3। तो देखिए प्यारे बच्चों क्या करेंगे, 9, 9 और 9, मतलब 3 जो है इस तरीके से कनेक्टेड है, 9 picofarad, this is the 9 picofarad and this is also 9 picofarad. हाँ, इस बात का ध्यान जरूर रखिएगा, ये जो है ना इक्वल साइज का बनाइएगा दोनों, है ना, तभी जो है ये जो है कैपेसिटर कहलाएगा, अदरवाइज ये सेल कहलाया जाएगा, है ना। तो यहाँ पे क्या होने वाला है, 1 by C equivalent is equals to 1 by 9 plus 1 by 9 plus 1 by 9, that implies कितना होने वाला है 3/9, that means क्या होने वाला है 1/3, राइट। That means C equivalent कितना आने वाला है 3 पिकोफैराड। तो इसमें क्या ही था यार, ये तो सिंपल क्वेश्चन था ना, सिंपल जोड़ लिए ना, तो देखिए आपको आसान लगा होगा। नेक्स्ट पार्ट क्या कह रहा है, बी पार्ट देखो, what is the potential difference across each capacitor if the combination is connected. Combination को कनेक्ट किया मतलब सी इक्विवेलेंट, मतलब ये टोटल को कनेक्ट कर दिया है 120 वोल्ट की सप्लाई से।
तो 120 वोल्ट की सप्लाई से जैसे ही कनेक्ट करेंगे तो देखिए हमारे पास जो चार्ज आने वाला टोटल वो कितना आने वाला है प्यारे बच्चों। तो Q equals to, जैसे कि अभी मैंने फार्मूला बताया था, तो आ जाएगा C equivalent into V। अब टोटल चार्ज कितना आने वाला है, total charge equals to C equivalent, मतलब कितना आने वाला है 3 इंटू, और पोटेंशियल आपको गिवन है टोटल 120, राइट। तो 3 इंटू कितना आ गया 120, that means आ गया 360 वोल्ट, 360। अब ये पिको में गिवन था तो पिको कूलम, राइट, यहाँ पे क्यों कूलम होगा तो पिको कूलम यूज कर लेंगे। अब यहाँ से पोटेंशियल आपसे पूछा हर एक कैपेसिटर्स के अक्रॉस, तो यहाँ पे देखेंगे कि जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे पोटेंशियल जो होता है सीरीज में अलग अलग होता है अगर डिफरेंट कैपेसिटेंस वैल्यू हो। तो यहाँ पे देखिए इसके क्रॉस पोटेंशियल V1, तो इसके क्रॉस कितना V2 और इसके क्रॉस कितना V3। अब यहाँ पे देखो एक्चुअल में हो क्या रहा है कि पोटेंशियल का फार्मूला जो होगा Q equals to actual में क्या होता है बच्चों, Q equals to तो C1 into V1 होगा, राइट। तो यहाँ पे देखोगे Q की वैल्यू हम लोग निकाल चुके हैं कितना 360। अब ये C1 की वैल्यू कितना 9, V1 की वैल्यू कितना V1, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा ध्यान से देखिए तो 40। तो यहाँ पे आंसर कितना आने वाला है 40 वोल्ट, क्योंकि micro pico pico cancel out हो जाएगा, तो इसका करेक्ट आंसर क्या आने वाला है 40 वोल्ट। अब यहाँ पे देखो यहाँ पे भी 9, यहाँ पे भी 9, यहाँ पे भी 9, तो एक्चुअल में पोटेंशियल कितना आ गया 40 वोल्ट, 40 वोल्ट और 40 वोल्ट। यहाँ पे इक्वल आने का रीजन क्या आपको समझ आ रहा है, क्योंकि कैपेसिटेंस वैल्यू इक्वल था इसलिए पोटेंशियल क्या कर लेंगे इक्वल। अब तीनों को ऐड कर लो, 40 प्लस 40 प्लस 40, क्या 120 दे रहा है? बिल्कुल दे रहा है। इसका मतलब जो हमने आंसर निकाला वो बिल्कुल क्या है, करेक्ट है। तो इस बात का ध्यान रखिए कि एक्चुअल में जो अगर कैपेसिटेंस वैल्यू सेम आ जाता है तो पोटेंशियल सेम आ जाएगा, एक्चुअल में अगर डिफरेंट डिफरेंट गिवन होगा तो डिफरेंट डिफरेंट आ जाएगा, क्योंकि सीरीज कॉम्बिनेशन है, है ना। तो सेम तभी आएगा जब कैपेसिटेंस वैल्यू सेम है। तो I hope so ये वाला पार्ट क्लियर हुआ होगा। तो फर्स्ट पार्ट का आंसर जो था कॉम्बिनेशन जो है 3 पिकोफैराड एंड जो इसका पोटेंशियल अक्रॉस हर एक कैपेसिटर जो है that will be 40 volt, right. तो I hope so ये क्लियर होगा। चलिए हम लोग मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिएगा, question number 7, Three capacitors of capacitance 2 picofarad, 3 picofarad and 4 picofarad are connected in parallel. What is the total capacitance of the combination? अब अगेन देखो यार, अभी जैसे कि मैंने लास्ट अभी बताया जस्ट लास्ट क्वेश्चन में कि पैरेलल कॉम्बिनेशन क्या होता है। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में हम लोग कनेक्ट करने वाले हैं, देखिएगा। तो पैरेलल कुछ इस तरीके से हमने कनेक्ट कर लिया है और आपको गिवन है, क्या क्या गिवन है देखिएगा। आपको गिवन है 2 पिकोफैराड है ना, 2 पिकोफैराड, 3 पिकोफैराड एंड आपका पास लास्ट गिवन है that will be 4 picofarad. अब आप देखते हैं कि यहाँ पर सी इक्विवेलेंट हम लोग सिंपल क्या करेंगे, पैरेलल में जोड़ने वाले हैं, तो 2 प्लस 3 प्लस 4 that will be 9 picofarad. तो इसका करेक्ट आंसर फर्स्ट पार्ट का आ चुका है 9 पिकोफैराड, है ना। सेकंड पार्ट क्या कह रहा है, B part, determine the charge on each capacitor of the combination. अब देखिए यहाँ पे क्योंकि ये पैरेलल में प्यारे बच्चों, तो आपको बताए थे कि पैरेलल कॉम्बिनेशन के अंदर जो होता है हमारे पास जो चार्ज वैल्यू होगा डिफरेंट कैपेसिटेंस वैल्यू के लिए डिफरेंट डिफरेंट होगा। अब यहाँ पे देखो इसके क्रॉस अगर हम चार्ज लिखते हैं तो इसके लिए Q1 लिखूंगा और यहाँ पे पोटेंशियल अप्लाइड क्या होता है, सेम रहता है, इसके क्रॉस V, तो इसके क्रॉस भी कितना V, तो इसके क्रॉस भी कितना V, क्योंकि पैरेलल में कॉम्बिनेशन है। अब यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे सप्लाई कितना दे रहा है आपका 100 वोल्ट का, तो देखेंगे Q1 की वैल्यू क्या लिखूंगा, इसके लिए मैं लिखूंगा Q1 is equals to C1 into C1 into V, right, that implies कितना होने वाला है। अब देखिए C1 की वैल्यू 2 पिकोफैराड, मतलब 2 into 10 raised to the power minus 12 into 100, that implies कितना आने वाला है 2 into 10 raised to the power minus 10 coulomb, 2 into 10 raised to the power minus 10 coulomb. So this is the correct answer for this answer, this question कि यहाँ पे Q1 जो हो जाएगा कितना हो जाएगा this. Similarly Q2 निकाल लेंगे हम लोग, तो Q2 कितना आने वाला है 3 into 10 raised to the power minus 12, ये पिको की वैल्यू मैं लिख रहा हूँ minus 12 into 10 into 100 potential applied, this is 3 into 10 raised to the power minus 10 coulomb, right. इस तरीके से थर्ड पार्ट भी खुद ही ट्राई कर लो यार। देखो आप लिख पा रहे होगे आप कि Q3 की वैल्यू कितना आ जाएगा, Q3 is equals to C3 into V, that implies 4 into 10 raised to the power minus 12 into 100। तो अगेन इसकी वैल्यू कितना आने वाला है 4 into 10 raised to the power minus 10 coulomb. तो अगेन यहाँ पे सिंपल था यार कि यहाँ पे पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होता है, पोटेंशियल अलग अलग होता है, तो सभी का हम लोग क्या किए चार्ज भी लिख दिए, सॉरी पैरेलल कॉम्बिनेशन में पोटेंशियल सेम होता है, चार्ज डिफरेंट होता है, चार्ज वैल्यू हम लोग C into we करके लिख दिया, राइट। तो अब ये वाला पार्ट क्लियर हुआ होगा। चलिए हम लोग मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, 8 in a parallel plate capacitor with air between the plates, each plate has an area of। अब यहाँ पे देखो अगेन आपको बताया था कि जैसे कि अगर डाटा गिवन हो ना तो डाटा जरूर लिखा करो। तो एरिया आपका देखेंगे ध्यान से, तो area of the plate given है कितना 6 into 10 raised to the power minus 3 metre square and distance between the plates is 3 mm। Distance आपको गिवन है कितना प्यारे बच्चों, 3 mm। Calculate the capacitance of the capacitor if the capacitor is connected to a 100 volt supply, what is the charge on each plate of the capacitor। अब यहाँ पे देखो आपका पोटेंशियल गिवन है that will be 100 volt. अब यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, कैपेसिटेंस की वैल्यू बताना है। अब देखो यहाँ पे एरिया और डिस्टेंस गिवन हो ना तो आपको माइंड में क्लिक करना चाहिए कि हमारे पास जो कैपेसिटेंस का जो आंसर आने वाला है, तो कैपेसिटेंस वैल्यू हम लोग क्या लिखेंगे, A epsilon naught by D। This is the standard formula. आप याद रखिए इस बात को कि जब भी आपको एरिया के फॉर्म में दिया रहेगा ना तो ये लगाना आपने। अब यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, C is equals to A की वैल्यू, एरिया आपको गिवन है 6 into 10 raised to the power minus 3, right. अब यहाँ पे एप्सिलॉन not की वैल्यू हो जाएगा 8.854, तो 8.85 हम लोग ले रहे हैं 10 raised to the power minus 12 divided by D की value that will be 3 mm, that means 3 into 10 raised to the power minus 3। Getting? So this and this will get cancelled out, 3 and 6 will get cancelled out, तो ये कितना आने वाला है, 2 से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो 8 into 16 17, तो ये आ जाएगा 17.75 Sorry 17.70, right. 17.70 into 10 raised to the power कितना आने वाला है, -12। That implies क्या हो जाएगा आपके पास, that implies आपके आने वाला लगभग लगभग अप्रोक्सीमेट अगर आप करना चाहें तो 18 into 10 raised to the power -12, 18 into 10 raised to the power -12 farad. तो हम लोग सिंपली लिख सकते हैं इसको, कितना आ गया आपके पास जो करेक्ट आंसर है that will be C is equals to 18 picofarad. कितना लिख देंगे हम लोग प्यारे बच्चों, 18 पिकोफैराड। तो this is the correct answer for this question. लेकिन आपको लास्ट में और पूछ रहा है what is the charge. अब चार्ज की वैल्यू निकालना है तो Q equals to कितना होता है, Q equals to C into V। अब C की वैल्यू हम लोग निकाल चुके हैं 18 into 10 raised to the power -12 और पोटेंशियल आपका गिवन था कितना, 100। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा सिंपल आप देख पाएंगे तो यहाँ पे हो जाएगा simple 18 into 10 raised to the power -10 coulomb, right. तो ये करेक्ट आंसर इसका आ चुका है आपके पास। तो I hope so ये वाला पार्ट क्लियर होगा। बहुत सारा आसान क्वेश्चंस होते हैं, बस आपको अटेम्प्ट करने का तरीका पता होना चाहिए। और देखिए ये प्रोसेस जब आप सीखेंगे ना तभी न्यू क्वेश्चन को इंटरफेस कर पाएंगे, क्योंकि आप सोचेंगे सेम एनसीईआरटी क्वेश्चन आएगा तो ऐसा पॉसिबल नहीं है बच्चों। तो एक्चुअल में क्या होता है ना, आपको तरीका सीखना पड़ता है कि एक्चुअल में डिटेल एनालिसिस हमें करना क्या है, इस क्वेश्चन को और तरीके से कैसे कर सकते हैं, राइट। तो ये वाला पार्ट जरूर ध्यान दीजिएगा। चलिए हम लोग मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 9 क्या कह रहा है, explain what would be happen if the capacitor given in exercise 2.8 a 3 mm thick mica sheet of dielectric constant K is equals to 6, right। अब यहाँ पे देखोगे एक आपको क्या कह रहा है कि एक माइका का शीट ले लेना है जिसका जो थिकनेस है that will be 3 mm, right, and इसका जो डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट गिवन है आपको कितना गिवन है 6, were inserted between the plates while the voltage supply will remain connected। अब यहाँ पे देखो हो क्या रहा है ना, आपको कुछ इस तरीके से बोल रहा है, ये कैपेसिटर है, है ना, यहाँ पे क्या करा आपने एक माइका सीट इंसर्ट कर दिया 3 mm का। अब यहाँ पे जो सेपरेशन गिवन था initially that was 6 mm, that was 6 mm। अब आपको क्या करना है, इसके क्रॉस एक सप्लाई कनेक्टेड था that will be हमारे पास कितना था प्यारे बच्चों, 100 वोल्ट। तो कितना था यहाँ पे 100 वोल्ट, राइट। अब यहाँ पे देखो क्योंकि माइका सेट आपने इंसर्ट किया तो इस केसेस में क्या क्या होता है वो आपको डिटेल डिस्कशन में कर देता हूँ कि जब भी आपको ऐसा कुछ है ना, अब आपने क्या किया डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट के मटेरियल को इंसर्ट किया है, तो एक्चुअल में यहाँ पे क्या होता है देखिएगा, C जो होगा क्या हो जाएगा C dash, और ये बताया था आप लोगों को K time से इंक्रीज हो जाता है क्योंकि A epsilon naught divided by D में जो एप्सिलॉन not होगा वो वेरी कर जाएगा, डिस्टेंस में कोई चेंज नहीं किया तो डिस्टेंस में कोई चेंज नहीं होगा, तो कितना होने वाला K epsilon naught divided by D। अब K epsilon naught divided by D, तो एक्चुअल में ये क्या था C, तो C dash is equal to क्या आ जाएगा K times of C, और C की वैल्यू कितना था प्यारे बच्चों जो लास्ट क्वेश्चन में निकाले थे that will be 18 picofarad. तो 18 पिकोफैराड और K की वैल्यू गिवन है 6 इंटू 18 इंटू पिकोफैराड, तो कितना आने वाला है 108 पिकोफैराड। तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा 108 पिकोफैराड। अब देखिए इस क्वेश्चन में होता क्या है मैं बताता हूं, सारा पार्ट देखिएगा ध्यान से।
कि अगर आपने बैटरी को कनेक्ट करके रखा है और बैटरी को कनेक्ट करके रखा है तो क्या हो जाएगा, देखिएगा कैपेसिटेंस वैल्यू चेंज हो जाएगा, that will be K times of C। Charge value की अगर आप देखेंगे तो Q dash क्या हो जाएगा, K times of Q। अगर पोटेंशियल की बात करते हैं तो potential will remain same, electric field will remain same, electric field में कोई चेंज नहीं आता है। और अगर हम एनर्जी की बात करते हैं तो यहाँ पे जो एनर्जी होता है तो एनर्जी क्या हो जाता है, K times जो होता है एनर्जी भी यहाँ पे क्या होता है, इंक्रीज कर जाता है, राइट। अब यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं कि यहाँ पे देखो कैपेसिटेंस वैल्यू इंक्रीज किया, चार्ज वैल्यू भी इंक्रीज करेगा, पोटेंशियल जब तक कनेक्टेड है इसमें तो कोई भी चेंज नहीं आएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड में चेंज नहीं आएगा, पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज कर जाता है के टाइम से। क्योंकि अगर पोटेंशियल एनर्जी की बात करते हैं तो क्या होता है हमारे पास half into C into V square. अब ये तो C जो है C dash बन चुका है ना you dash के लिए, तो देखिए C dash increase किया तो ऑब्वियसली पोटेंशियल एनर्जी भी इंक्रीज करेगा, है ना। तो I hope से ये वाला पार्ट क्लियर होगा। अब यहाँ पे देखो, और अगर हम बात करें कि पोटेंशियल में, तो पोटेंशियल में क्या चेंज आएगा, तो पोटेंशियल इनिशियली हमारे पास कितना था, सबसे पहले कैपेसिटेंस वैल्यू निकाल चुके हैं, कितना 108 पिकोफैराड, राइट। अब यहाँ पे अगर हम बात करें पोटेंशियल का, तो पोटेंशियल will remain same, वो कितना रह जाएगा 100 वोल्ट, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा क्योंकि कनेक्शन कनेक्टेड है आपका। नेक्स्ट जो होगा, अगर हम बात करते हैं पोटेंशियल एनर्जी, आपको चर्चा नहीं लास्ट क्लास लास्ट क्वेश्चन में पूछा नहीं था। नेक्स्ट था चार्ज, तो चार्ज की हम बात करते हैं तो Q dash की वैल्यू कितना हो जाएगा, Q dash is equal to कितना हो जाएगा K times, मतलब ये अगेन हो जाएगा 6 into 10 raise to the power, जो हमारे पास पीछे वैल्यू निकाले थे that will be 108 into 10 raise to the power minus 10, right, 108 into 10 raise to the power minus 10, तो कितना होने वाला है 108 into 10 raise to the power minus 10। तो यहाँ पर देखेंगे कि जो आंसर होने वाला है ये 18 था, तो ये वाला part 18 into 10 raise to the power minus 10 multiply करेंगे तो ये आ जाएगा 108 into 10 raise to the power minus 10 coulomb. तो अगेन आंसर आ चुका है आपके पास सिंपल 108 into 10 raise to minus 10 coulomb. और अगर इसको सिंप्लीफाई करना चाहो तो आप इस तरीके से लिख सकते हो 1.08 into 10 raise to the power minus 8 coulomb. तो I hope so ये वाला पार्ट क्लियर होगा। तो ये सिंपल क्वेश्चन था, इसका बी पार्ट भी देखिएगा क्या कह रहा है, देखिएगा। अब बी पार्ट क्या कह रहा है देखिएगा, after the supply was disconnected. अब जैसे सप्लाई को डिस्कनेक्ट करेंगे तो क्या होने वाला है देखो, अब ये जो प्लेट था हमारे पास इंसर्टेड वो तो 3 mm का उस तरीके से रहेगा, 3 mm थिकनेस का उस तरीके से प्लेट रहेगा। अब देखो इसमें क्या हो जाएगा ना, क्योंकि सप्लाई डिस्कनेक्ट कर चुके हैं तो यहाँ पे जो चार्ज है देखिएगा कैपेसिटेंस वैल्यू that will वो तो सेम रहेगा एप्सिलॉन not by D से, के टाइम्स ऑफ सी, लेकिन जो चार्ज है ना, अब देखो चार्ज जो एक्चुअल में जो उसके पास स्टोर हो चुका था, कंप्लीट चार्ज हो चुका है कैपेसिटर, तो उसके बाद कोई चेंज नहीं आने वाला। ऐसा समझो कि आपके जो पेरेंट्स हैं ना वो पैसे आपको दे चुके हैं, कहीं कॉलेज में जा रहे हैं, कहीं घूमने जा रहे हैं, तो आपको कंप्लीट पैसे दे चुके हैं, वो डिस्कनेक्ट हो चुके हैं आपसे कि आप पैसे नहीं दूंगा। मतलब क्या है, आपके पास जो कंप्लीट जितना आपको पैसा चाहिए था वो आ चुका है, अब वो पेरेंट्स से सप्लाई नहीं मिल रहा है, तो आपके पास जो चार्ज है उसमें कोई चेंज नहीं आने वाला है। तो आप समझ पा रहे होंगे चार्ज वैल्यू जो है उसमें कोई चेंज नहीं होने वाला है। अब अगर मैं बात करता हूं पोटेंशियल की, तो V dash की अगर बात करते हैं तो Q by C होने वाला है, क्योंकि चार्ज के रिस्पेक्ट में बात करने वाले हैं, तो पोटेंशियल भी आपका क्या हो जाएगा, देखो ध्यान से C, तो C value तो K times होता है, तो ये K times से डिक्रीज करेगा। अगर हम बात करते हैं एनर्जी का, तो energy in terms of charge क्या होता है, तो एनर्जी का दो फॉर्मूला आप लोग जानते होंगे, half into C into V square. अब यहाँ तो पेरेंट्स है ही नहीं ना यार, पोटेंशियल की तो चर्चा ही नहीं कर रहे हैं, चार्ज की कर रहे हैं, तो चार्ज के फॉर्म में क्या होता है, Q square upon 2C। अब देखोगे C की वैल्यू K times है, तो पोटेंशियल एनर्जी भी क्या होने वाला है, डिक्रीज होने वाला है K time से। उस तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करते हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी क्या होने वाला है, सिग्मा अपॉन 2 एप्सिलॉन not होता है। तो यहाँ पे भी देखेंगे तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड की टर्म में अगर बात करते हैं तो अगेन इलेक्ट्रिक फील्ड भी क्या होने वाला है, डिक्रीज होने वाला है, कितने, K time से। अब ध्यान दीजिएगा कि अगर मैं चर्चा करूं C dash, तो C dash तो वही होने वाला है, कितना, 108 पिकोफैराड, राइट। अगर बात करता हूं चार्ज की, तो charge will remain same, that means ये कितना होने वाला है, 18 into 10 raised to the power minus 10 coulomb, इसमें कोई चेंज नहीं होने वाला है। अगर बात करते हैं पोटेंशियल की प्यारे बच्चों, तो V dash की वैल्यू होने वाला है V upon K, that implies होने वाला है 100 अपॉन 6, तो 100 अपॉन 6 का मतलब कितना होने वाला है, 16.67 वोल्ट। तो I hope so ये वाला पार्ट क्लियर हुआ होगा कि किस तरीके से वेरिएशन होता है due to connection and due to disconnection. मतलब अगर बैटरी हटा दे तो क्या होने वाला है, चार्ज जो होता है वो फिक्स्ड हो जाता है। जैसे मान लीजिए आपको पैसा सप्लाई बंद हो गया तो जो आपके पास पैसा था वही रह गया, उसमें कोई चेंज नहीं आया। तो I hope so ये वाला पार्ट क्लियर हुआ होगा। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 10 क्या कह रहा है, a 12 picofarad capacitor is connected to a 50 volt battery, how much electrostatic energy is stored in the capacitor. अब देखिए यहाँ पे ये जो कैपेसिटेंस गिवन है that will be 12 picofarad and potential कितना गिवन है, 50 वोल्ट। अब इससे तो आसान क्वेश्चन ही नहीं आ सकता ना, आपको ही पता है कि पोटेंशियल एनर्जी जब हम लिख रहे हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी, तो हम लोग क्या लिखने वाले हैं, half into C into V square, right. तो कितना आने वाला है, हाफ इंटू सी की वैल्यू कितना आने वाला है, देखिएगा सी की वैल्यू 12 पिकोफैराड मतलब 12 into 10 raised to the power minus 12, और ये कितना गिवन है, 50 वोल्ट सप्लाई, मतलब 50 इंटू कितना होने वाला है, 50 का, है ना। That means ये आने वाला है 6, और 6 इंटू 5 कितना होने वाला है, 6 इंटू 5 is 30, है ना, ये आने वाला 1, तो that means ये आ गया 300 into 50 into 10 raised to the power minus 12। That implies हम लोग लिख सकते हैं 1 2 3, that means 5 into 3 is 15 into 10 raised to the power -9, right, 15 into 10 raised to the power -9, that implies आप लिख सकते हैं 1.5 into 10 raised to the power -8 joule या फिर 15 into 10 raised to power -9 joule। दोनों करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का। तो I hope so ये वाला पार्ट तो आपको बहुत ईजी है, आपको खुद भी आता होगा, तो ये चीजें समझ आएगा, राइट। चलिए हम लोग मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है प्यारे बच्चों, a 600 picofarad capacitor is charged by 200 volt supply, right. अब यहाँ पे देखो ध्यान से कि आपको कैपेसिटेंस कितना गिवन है, 600 picofarad. It is then disconnected, again disconnect करा from the supply and connected to another uncharged capacitor. How much electrostatic energy is lost in this process? अब ध्यान से देखिए कि अगर इनिशियली बात करें तो you initial कितना होने वाला है, half into C into V square. अब यहाँ पे देखो हाफ इंटू सी की वैल्यू कितना होने वाला है, 600 पिकोफैराड, मतलब 600 into 10 raised to the power कितना प्यारे बच्चों, -12 इंटू we की वैल्यू गिवन है 200, तो 200 इंटू 200, राइट। अब यहाँ पे देखो 2 2 4 और 4 और 2 6, तो कितना आने वाला, देखो ये कैंसिल आउट हो गया तो आने वाला 3, तो 3 into 10 raised to the power -12 और प्लस 6, और ये कितना आने वाला है प्लस इंटू 4, राइट। तो कितना आने वाला है 4 इंटू 3 is 12 micro joule, तो कितना आने वाला है 12 माइक्रो जूल, क्योंकि 10 रेज़्ड टू -6 को मैंने माइक्रो में कन्वर्ट कर दिया तो you initial आ चुका है। अब क्या कह रहा है ध्यान दीजिए, यहाँ पे ये वाला जो कैपेसिटर है ना, इसको कनेक्शन से डिस्चार्ज करके डिस्कनेक्ट करके आपको एक अनचार्ज कैपेसिटर से कनेक्ट कर दिए। अब ऐसा करेंगे तो आप खुद देखिएगा कि सेम कैपेसिटेंस वैल्यू है 600 पिकोफैराड, तो दोनों का सेम वैल्यू से कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पे सीरीज कॉम्बिनेशन सी इक्विवेलेंट कितना आने वाला है, ऑब्वियसली C/2 आने वाला है क्योंकि हाफ होने वाला है सीरीज में है तो यहाँ पे आप जो फाइनल एनर्जी आएगा तो फाइनल एनर्जी कितना आएगा प्यारे बच्चों, U final is equals to half into C की वैल्यू अब आने वाला है हमारे पास C/2, that means आने वाला है हमारे पास कितना 600 डिवाइडेड बाई 2 into 10 raised to the power -12, और V की वैल्यू तो सेम होने वाला है 200 इंटू 200 जो हमने सप्लाई दिया था, राइट। तो यहाँ पे देखेंगे अगेन 2 2 4 2 6, अगर माइक्रो में आने वाला है तो कितना हो जाएगा यहाँ पे 2 and 2 will get cancel out, तो कितना आने वाला है 6 माइक्रोजूल, राइट। तो 6 माइक्रोजूल, you final कितना आ गया आपका 6 माइक्रोजूल। अब यहाँ पे आपको लॉस बोल रहा है, ध्यान दीजिएगा, तो एनर्जी लॉस्ट, तो you lost जैसे लिख रहे हैं ना, तो आप क्या लिखेंगे, initial minus final, initial minus final. Actual में लॉस तो हीट के फॉर्म में होता है, तो किस फॉर्म में ये लॉस किस तरीके से करता है वो बात की बात है, नॉइज के फॉर्म में करता है, हीट के फॉर्म में करता है। तो ये लॉस कितना हो जाएगा 12 minus 6, that will be 6 microjoule. तो ये वाला पार्ट इस तरीके से आप निकालेंगे। जब भी आपको लॉस बोलेगा तो इनिशियल माइनस फाइनल कीजिएगा, निगेटिव आ जाएगा, इसका मतलब क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, निगेटिव लॉस नहीं हो सकता, इसका मतलब और एनर्जी आपने बढ़ा दिया तो चमत्कार हो जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है कैपेसिटर के केस में। तो ये वाला जो पार्ट था ना, जो एनसीईआरटी का चैप्टर 2 था, वो हम लोग सक्सेसफुली कंप्लीट कर चुके हैं, और I hope आपको क्वेश्चन एंजॉय किए होंगे। अगर एंजॉय किया और मजा आ रहा है तो एंजॉय करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, जो कि हम लोग करंट इलेक्ट्रिसिटी का सॉल्यूशन लेकर आएंगे। तब तक के लिए जय हिंद।